दोस्तों जब भी आप डेरी फार्म शुरू करते हैं तो अपन पशू खरीद के ले आते हैं और उनके बाद उनका मेनेजमेंट शुरू करते हैं जबकि मैं अगर आप डेरी फार्म शुरू करते हैं तो मैं आपको एक बात बतना चाहूंगा कि सबसे पहले पशू खरीदने से पहले आप उनके चारे का इंतिजाम कीजिएं क्योंकि अगर आपके पास चारा नहीं होगा तो आपके पशू आपको बेशने पढ़ सकते हैं और काफी ज़्यादा नुकसान आपको होगा जो कि आजकल चारे की बहुत ज़्यादा किल्लत देखने को पढ़ रही हैं तो पशू खरीदने से पहले आप उनका चारा इस्टो कीजिएं और हरा चारा उनके लिए आराम से लगा लीजिएं ताकि पशू खरीदने के बाद आपको कोई भी समस्या ना हो और काफी अच्चे से आप उनका मेनेजमेंट कर सके